हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज reasoning की वीडियो में हम देखने वाले हैं reasoning के टॉप 200 क्वेश्चन सीरीज का एक नया पार्ट, जिसमें हम देखेंगे reasoning के 10 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमेशा Exam में पूछे जाते हैं और उनकी short trick भी। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। अगर आप चाहते हैं डेली आपको reasoning की, मैथ की और ONLINE TEST की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुँचना स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों जो वीडियो अभी तक अपलोड हो चुके हैं reasoning की, मैथ की और ONLINE TEST की, उन सभी के प्लेलिस्ट के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो वहां से जाके आप वो सभी वीडियोस देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है, क्वेश्चन समझ में आते हैं तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कर दिया करें और अपने दोस्तों और अपने ग्रुप में भी वीडियो को जरूर शेयर कर दिया करें। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक बार ट्राई करिए कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा, फिर मैं आपको इसकी ट्रिक बताऊंगा, आप कभी भी नहीं भूलेंगे और दो सेकंड में इसका आंसर बता देंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपको बताने हैं ट्रायंगल कितने हैं, नंबर ऑफ ट्रायंगल आपके सामने ऑप्शन है ए बी सी डी, कौन सा होगा राइट आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दीजिए। देखिए इसकी ट्रिक ये होती है, आपको कुछ नहीं करना होता है, मैं चार पांच ये ऐसे ऐसे आपको बताने वाला हूँ कि आप बिल्कुल आंसर बताएंगे सीधा, बस आपको नीचे का बेस काउंट करना है, वन टू थ्री फोर, फोर है तो इसका मतलब आंसर ट्वेंटी सेवन है, बस इतना ही है, काम खत्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं सीखना है। अब ये ट्रिक आप सीख लीजिए कि इसका है क्या मतलब। देखिए ट्रिक है इसमें कि अगर ट्रायंगल एक होगा तो उसमें नंबर ऑफ ट्रायंगल भी वन ही होंगे। अगर ट्रायंगल के अंदर जिस तरीके से बेस दो होंगे, यानी कि बेस मैं आपको बता दूं, बेस की बात की जा रही है ये वाली वन टू थ्री फोर जो मैंने काउंट किया था, अगर बेस टू है तो नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने हो जाएंगे फाइव, ठीक है। अगर बेस कितने हैं थ्री है तो नंबर ऑफ ट्रायंगल थर्टीन, अगर बेस फोर है तो नंबर ऑफ ट्रायंगल ट्वेंटी सेवन, और जो आपके हाईएस्ट आज तक पूछे गए हैं वो सिक्स तक पूछे गए हैं, यानी कि बेस सिक्स होते हैं तो उसमें नंबर ऑफ ट्रायंगल आपके सेवेंटी एट हो जाएंगे, अगर बेस फाइव है तो नंबर ऑफ ट्रायंगल फोर्टी एट हो जाएंगे। फिर भी मैं आपको सात का भी बता देता हूँ, अगर नंबर ऑफ ट्रायंगल मतलब बेस सात होंगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल एक सौ अट्ठारह हो जाएंगे। बस आपको इतना याद रखना है, तो इनको याद कर लीजिए। एक फ़ोन नंबर भी नहीं हो गए, जैसे एक नंबर आप मोबाइल नंबर याद करते हैं, एक वही इतना भी अगर आप लगा के देखें तो ईजिली आप याद कर लेंगे, क्योंकि पहले को याद नहीं करना है, दूसरा बिल्कुल ईजिली है, तीसरा चौथा आप यहाँ तक आराम से कर ही लेंगे, बस आपको पाँच और छः सात का याद करना है, ठीक है। तो इनको याद कर लीजिए, आगे से क्वेश्चन आएगा तो आपको सोचना नहीं पड़ेगा, राइट आंसर ही लगाना पड़ेगा बस, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है भाई। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बेस आप इस साइड से भी काउंट कर सकते हैं वन टू थ्री फोर, या फिर इस साइड से काउंट कर लीजिए वन टू थ्री फोर, यानी कि फोर है तो आंसर ट्वेंटी सेवन होगा, ठीक है। पहले के लिए एक ही होगा क्योंकि बेस आपका बस एक ही रहता है नीचे, तो ये वन ही ट्रायंगल रहेगा, तो इसलिए वन बोला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, निम्न चित्र में कितने त्रिभुज और वर्ग है, दोनों आपको बताने हैं। इसमें आपके त्रिभुज भी बताने हैं और वर्ग भी बताने हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है कुछ इस प्रकार, 28 त्रिभुज होंगे, 5 वर्ग होंगे। आप देख सकते हैं ऑप्शन को और राइट आंसर बता सकते हैं। इसकी भी बहुत अच्छी ट्रिक होती है और ये क्वेश्चन भी बहुत फेमस है, Exam में बहुत बार पूछा जाता है। आपको कैसे काउंट करना है, सबसे पहले मैं आपको त्रिभुज काउंट करने बताता हूँ कि अगर इस तरीके से फिगर को जोड़ के आपसे पूछा जाता है कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने बनते हैं तो वो कैसे काउंट करते हैं। देखिए आपको करना है वन टू थ्री फोर और फोर में मल्टीप्लाई कर दीजिए टू की, तो इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने हो गए, एट हो गए। तो ट्रायंगल अगर इसमें एट है तो इसमें भी एट होंगे, इसमें भी एट होंगे, तो यानी कि eight plus eight plus eight तो कितना हो जाएगा, आठ दून सोलह, आठ तिया चौबीस, तो चौबीस तो ये हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि ये चौबीस अभी तक सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ट्रायंगल एक दूसरे को जोड़ भी रहे हैं, ठीक है ना। ये इसको जोड़ रहा है, ये इसको जोड़ रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में नंबर ऑफ ट्रायंगल कुछ बढ़ जाते हैं, और बढ़ कौन से जाते हैं, देखिए अगर मैं इस वाले को देखूं एक ये बढ़ गया, और एक इस वाले को देखूं ये बढ़ गया, एक फिर इस वाले को देखूं ये बढ़ गया, और फिर एक इस वाले को देखूं ये बढ़ गया। बट अगर आपको ये सोचना नहीं है तो आप ध्यान रखिएगा, जितने भी ये बॉक्स जोड़े जाएंगे तो यहाँ पे बीच में जितने भी ये पॉइंट जुड़ेंगे वन टू थ्री फोर, तो फोर और ऐड कर दीजिए, तो ट्वेंटी फोर प्लस फोर कितना हो जाएंगे, ट्वेंटी एट तो हो गए आपके त्रिभुज हो गए, ठीक है। ट्रायंगल कितने हो गए, ट्वेंटी एट। तो यहाँ तक तो फाइनल हो गया, ठीक है भाई। आशा करता हूँ कि ये समझ में आ रहा होगा। और अब पूछा है मतलब वर्ग कितने होंगे, तो एक तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये हो गया, तीन तो ये हो गए, एक आपका फिर ये हो जाएगा ये वाला देखिए, ठीक है, और एक ये वाला हो जाएगा, तो तीन और दो पाँच, तो यहाँ पे अट्ठाईस त्रिभुज होंगे, पाँच वर्ग होंगे। आप देख लीजिए ऑप्शन कौन सा होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा और जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ वो भी आपको समझ में आ गई होगी। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसी महीने में तीन दिन बाद चौथे तारीख को शनिवार आता है, उसी महीने की सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन दिन बाद यानी कि चार तारीख को शनिवार है, तो यहाँ पे सीधा सीधा बता दिया गया है कि चार तारीख को शनिवार है तो सत्ताईस तारीख को क्या होगा। तो अगर चार तारीख को शनिवार है आपका, तो आप ये देखिए कि हर सातवें दिन शनिवार होगा, ठीक है। हर सातवें दिन का मतलब है कि चार तारीख के बाद फिर कब शनिवार होगा, ग्यारह तारीख को। चार में भाई सात प्लस करेंगे ग्यारह हो जाएगा, यानी कि ग्यारह तारीख को फिर शनिवार होगा, और ग्यारह में फिर सात प्लस करेंगे अट्ठारह तारीख को फिर शनिवार होगा, और अट्ठारह में फिर सात प्लस करेंगे तो पच्चीस को फिर शनिवार होगा। इसका मतलब पच्चीस को शनिवार होगा, ठीक है। और उसके बाद बचे कितने, सत्ताईस को पूछा है तो छब्बीस और सत्ताईस बचा है, तो शनिवार होगा तो यानी कि संडे और फिर मंडे, तो छब्बीस को संडे हो जाएगा और सत्ताईस को आपका क्या हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा मंडे यानी कि सोमवार। तो सत्ताईस को आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस तरीके के क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों को चुनिए। तो यहाँ पे देखिए आपका जो analogy का ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे इस तरीके को मतलब ये है आपका गायत्री और इसको ए ए आर लिखा गया है, तो पल्लवी को क्या लिखा जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या करूँगा, इनको नंबर, इनके ऊपर नंबर डालूंगा one two three four five six और सेवन। अब यहाँ सेवन में से अगर मैं देखूँ ए को रखा गया है यहाँ पे, फिर ए को रखा गया है और फिर यहाँ पे रखा गया है आर को, यानी कि टू और फोर और सिक्स को रखा गया है। तो बिल्कुल नेक्स्ट भी हम काउंट कर लेंगे, one two three four five six और सेवन, यानी कि ये सात है और इसमें भी आप टू फोर और सिक्स को रख लेंगे तो टू में यानी कि ए आ जाएगा और फोर में आपका एल आ जाएगा और सिक्स में आपका वी आ जाएगा। तो ए एल वी देख लीजिए किसमें है, तो ए एल वी आपका डी हो जाएगा, यानी कि option D is the right answer. तो ये इस तरीके से करना था क्वेश्चन। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अभी ढेर सारे क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूँ, डेली reasoning की वीडियो अपलोड करूंगा, आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दूंगा। बस आप वीडियो को लाइक करते रहिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके लिए डेली वीडियो बनाने के लिए। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका कथन निष्कर्ष से। देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है स्थिति पर तुरंत कार्रवाई की आवश्यकता है। तो स्थिति पर क्या है, तुरंत कार्रवाई की आवश्यकता है। तो निष्कर्ष में क्या क्या दिया गया है, स्थिति गंभीर है, तो बिल्कुल यहाँ पे स्थिति गंभीर होगी, इसीलिए बोला जा रहा है कि स्थिति पर तुरंत कार्रवाई की आवश्यकता है। तो ये तो पहला आपका निष्कर्ष बिल्कुल कथन से ही लिया गया है, मतलब वही रिलेट करता है चीज़ें जो यहाँ पे कथन में बोली जा रही है। तो फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। दूसरे वाला है तुरंत कार्रवाई संभव है, तो बिल्कुल तुरंत कार्रवाई संभव होगी, इसलिए ही बोला जा रहा है यहाँ पे तुरंत कार्रवाई की आवश्यकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सेकंड भी आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option C is the right answer. निष्कर्ष वन और सेकंड दोनों सही होंगे। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। ठीक है भाई, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, ए बी सी डी और ई एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं। उत्तर की ओर यानी कि अगर ये पंक्ति है तो मुंह किसका, सभी का इधर को है, ठीक है, ए बी सी सभी का मुंह उत्तर की ओर हो जाएगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं, ई बी से बाईं, ई बी के बाईं ओर 40 मीटर की दूरी पर खड़ा है। तो ई बी के बाईं ओर 40 मीटर की दूरी पर खड़ा है। तो सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि एक पंक्ति होगी हमारी, और उसमें हम ई को बी के बाईं, बाईं ओर बैठा देंगे, यानी कि बी यहाँ पे आ गया तो ई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अगर ई यहाँ पे है तो बी यहाँ पे हो जाएगा, मतलब इस तरीके से हम बैठा लेंगे, इनके बीच में जो है 20 मीटर की डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हो गया ई बी के बाईं ओर 40 मीटर की दूरी पर खड़ा है। फिर ए सी के बाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर खड़ा है, ए जो है वो सी के बाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर है। तो सी अगर हम, हम कहीं पे भी बैठाते हैं तो उसके बाईं ओर कौन होगा, ए होगा, और ए कितनी दूरी पर होगा, 20 मीटर की दूरी पर होगा। तो ये भी हम लिख लेते हैं, इनके बीच में 20 मीटर की दूरी है।
फिर नेक्स्ट लाइन में क्या बोला जा रहा है, ए सी के बाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर खड़ा है, डी ई के दाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर है। डी जो है ई के दाईं ओर है, तो जहाँ पे भी ई होगा उसके दाईं ओर डी होगा और वो 20 मीटर की दूरी पर होगा। तो अगर मैं ई को यहाँ पे, मतलब ई को यहाँ पे बैठाया था तो इसके दाईं ओर डी होगा और 20 मीटर की दूरी पर होगा। और ई और बी के बीच में हमारी कितनी डिस्टेंस थी, बी, सॉरी 40 मीटर की थी, तो ये इसके बीच में 20 मीटर की दूरी पर आ जाएगा, यानी कि ये इससे इधर से इधर से दोनों से बीच में है, ठीक है। तो डी ई के दाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर है। सी के दाईं ओर 50 मीटर की दूरी पर खड़ा है, सॉरी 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 दोबारा से पढ़ते हैं। डी ई के दाईं ओर 20 मीटर की दूरी पर है और सी के दाईं ओर 50 मीटर की दूरी पर है, और सी के दाईं ओर 50 मीटर की दूरी पर है। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो सी है वो डी के दाईं ओर 50 मीटर की दूरी पर, तो आपको मैंने अभी बताया था बीच में है, तो 20 मीटर तो ये हो गए। अब इसे 30 मीटर और इधर चलाना है, तब उसके इधर यहाँ पे सी बैठेगा कहीं पे, क्योंकि सी का पहले भी हमें कंफर्म है कि यहाँ पे बैठा है, बट इनके बीच का डिस्टेंस हमें पता नहीं थी, बट अब डिस्टेंस भी पता चल गई कि 20 तो इसके बीच में है और ई और सी के बीच में 30 मीटर की डिस्टेंस हो जाएगी। दोस्तों आपको समझ में आ रहा है ना? आप थोड़ा सा दिमाग लगा के और एक बार वीडियो को दोबारा से देखिएगा री रीट्राई करके कि इसमें आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। क्योंकि डी का हमें स्थान कंफर्म हो गया था, इनके बीच में डिस्टेंस 20 मीटर ये भी हमें कंफर्म हो गया था, बट यहाँ पे बोला डी से सी जो बैठा है डी के दाईं ओर बैठा है 50 मीटर की दूरी पर, तो 20 तो ये हो गया, 30 यहाँ पे हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 50 मीटर। अब यहाँ से ई और सी के बीच में 30 मीटर हो गया, इन दोनों के बीच में 20-20 मीटर हो गया, और ये पहले हमें पता था सी और ए के बीच में 20 मीटर की दूरी है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्या बोला जा रहा है, बी डी से कितनी दूरी और किधर खड़ा है। बी जो है वो डी से कितनी दूरी और किधर खड़ा है, तो बी जो है डी के किधर खड़ा है भाई, सबसे पहले तो बी देखिए यहाँ पे है और डी यहाँ पे है, ये बी के दाईं ओर खड़ा है और 20 मीटर की दूरी पर खड़ा है, तो डी के ये हो जाएगा दाईं ओर, क्योंकि दाईं ये साइड है और 20 मीटर का इनके बीच में डिस्टेंस है, तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी के दाईं ओर, तो और 20 मीटर की दूरी पर, ठीक है, 20 मीटर के में और 20 मीटर दाईं ओर। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। देखिए स्क्रीन थोड़ी छोटी पड़ती है क्योंकि नीचे सॉल्यूशन करना पड़ता है और पूरे क्वेश्चन पे आपको मतलब स्क्रीन पे क्वेश्चन दिखाना पड़ता है, तो इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे करना पड़ता है। अगर समझ में नहीं आया होगा तो बता दीजिएगा, और भी इस तरीके के क्वेश्चन मैं करा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, नीचे एक शब्द दिया गया है जिसके नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, वह विकल्प चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग कर नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे जो शब्द दिया गया वो क्या है, इंटरनेशनल।
इंटरनेशनल से इन चारों में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता वो आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो जल्दी से एक बार ट्राई करिए, मैं आपको बता देता हूँ इसको करना कैसे होता है इस टाइप के क्वेश्चन को। देखिए जो इंटरनेशनल की स्पेलिंग मतलब लिखी हुई है पूरी I N T E R N A T I O N A L, तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि इसमें जो अल्फ़ाबेट यूज हुए हैं वो ही यूज होना चाहिए नीचे चार ऑप्शन में। अगर जिस भी अ, मतलब, अ, ऑप्शन में वो यूज नहीं होगा, मतलब कुछ एक्स्ट्रा यूज होगा, वही आप डिस्कार्ड कर देंगे, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं ऑप्शन ए को लेता हूँ तो ए इसमें भी है, ए इसमें भी है, एल भी है, ओ भी है, एन भी है और ई भी है, तो ये तो बन जाएगा भाई, ठीक है। दूसरे वाला है एन है, ओ भी है, टी भी है, ई भी है, तो ये भी बन जाएगा। सी वाला देखते हैं, ऑप्शन एल है, ए भी है और टी भी है और ई भी है और आर भी है, तो ये भी बन जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो गया। फिर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं, इसमें आर भी है, ए भी है और डी, देखिए इंटरनेशनल में कहीं डी नहीं आपको नजर आएगा, तो डी नहीं होगा, तो इसका मतलब ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन नंबर सेवन भी राइट आंसर, अ, पता चल गया होगा और समझ में भी आपको आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका ब्लड रिलेशन से। और देखिए मैं इसलिए आपको बोलता हूँ कि मैं डेली जो मिक्स क्वेश्चन की सीरीज लेकर आ रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आप डेली टेस्ट लगा रहे हैं, मतलब डेली इन वीडियोज़ को देख रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इसमें मिक्स क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तो सारे ही आपके चैप्टर कवर हो रहे हैं। और यहाँ पे क्वेश्चन है कि एक्स वाई का पति है, तो आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे, उसमें एक्स जो है वाई के पति, अ, शो कर देंगे, तो यहाँ पे एक्स और वाई के बीच में पति पत्नी का रिलेशन है, ये प्लस कर देंगे, ये, अ, आपका मेल मेंबर है और उसके माइनस कर देंगे फीमेल मेंबर है, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट है कि डब्लू एक्स की पुत्री है, तो डब्लू जो है वो एक्स की पुत्री हो जाएगी, तो इसका मतलब ये इसकी बेटी हो गई, ठीक है। अगर ये इसकी बेटी है तो ये इसकी भी बेटी होगी, बट यहाँ पे हमें इतना शो नहीं करना है, मतलब हमें पता चल गया कि ये इसकी बेटी है तो ठीक है, बस इतना ही काफ़ी है। फिर यहाँ पे जेड डब्लू का पति है, तो जेड जो है वो डब्लू का पति है, इसका मतलब ये तो इसकी पुत्री थी और ये इसकी पत्नी हो गई है, ठीक है, यानी कि, अ, जेड की पत्नी हो गई है, तो इनके बीच में भी पति पत्नी का रिलेशन है, तो यहाँ पे ये भी आप प्लस और माइनस से शो कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एन का वाई से, सॉरी एन जेड की पुत्री है, फिर इसके बाद लिखा है यहाँ पे एन जो है वो जेड की पुत्री है, तो ये इसकी भी पुत्री हो जाएगी, अगर ये इसकी पुत्री है तो ये इसका, इसकी माँ हो जाएगी, ठीक है। ये भाई इसका पिता होगा तो ये इसकी मदर हो जाएगी, ठीक है, सिंपल है ये भी। तो यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में बोला जा रहा है एन का वाई से क्या संबंध है, तो एन देखिए, एन का जो वाई से है क्या संबंध है, एन वाई से क्या संबंध रखता है, ये इसकी नातिन हो जाएगी, यानी कि पोती हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसकी पोती है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, नातिन इज द राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन कौन सा हो जाएगा भाई, option D is the right answer, ठीक है। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन, एक लड़के की तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए सुरेश ने कहा, यह मेरी माँ के इकलौते पुत्र की पुत्री है। तो बताए सुरेश का उस लड़के के साथ क्या संबंध है। सॉरी, पुत्र यहाँ पे है, पुत्र है, तो बताए सुरेश का उस लड़के के साथ क्या संबंध है। तो यहाँ पे देखिए दोबारा से पढ़ते हैं हम इस लाइन को, यह मेरी माँ के इकलौते पुत्र, यह मेरी माँ यानी कि मेरी मम्मी का इकलौता पुत्र, तो वो खुद हो जाएगा ना, पुत्र कौन होगा भाई, मम्मी का पुत्र कौन होगा, वो खुद हो जाएगा। तो मेरी माँ के इकलौते पुत्र का पुत्र है, यानी कि उसका खुद का लड़का। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं इस वेन डायग्राम पे। यहाँ पे सुरेश बोल रहा है कि मेरी माँ की इकलौता पुत्र, तो इकलौता पुत्र वो सब खुद हो जाएगा ना, इकलौते पुत्र का पुत्र यानी कि वो लड़का जिसका इस सुरेश का लड़का, तो ये क्या, सुरेश उस लड़के से क्या संबंध रखता है, पिता हो जाएगा सुरेश उसका। तो यहाँ पे ये राइट आंसर हो जाएगा भाई पिता। तो आशा करता हूँ कि ये भी बहुत अच्छा और सिंपल सा क्वेश्चन था, option A is the right right answer. ठीक है, आप भी ट्राई करते रहा करें, जो भी Questions आपसे आते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बता दिया करें पढ़ते ही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, आ, कथन निष्कर्ष से सभी गुलाब पीले हैं, कुछ गुलाब फूल हैं। तो आप यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, सभी गुलाब पीले हैं तो सभी के सभी जो गुलाब होंगे वो पीले हो जाएंगे और कुछ पीले फूल हैं, तो आप क्या करेंगे, ये इस तरीके से हल्का सा कट लगा के फूल वाला वेन डायग्राम भी बना देंगे। ठीक है, कुछ गुलाब फूल हैं, सॉरी, तो कुछ गुलाब फूल बोला गया है तो भाई इस वाले में भी कट लगेगा। मैं इसी तभी सोच रहा कि इसमें कट क्यों लगा दिया। देखिए अगर यहाँ पे बोला गया कि कुछ गुलाब फूल हैं तो गुलाब वाले में भी कट लगेगा और पीले वाले में तो खुद ही लग जाएगा, क्योंकि जो गुलाब को पूरा का पूरा कवर किसने किया है, पीले ने कवर किया है। तो ये इंटरेस्टिंग है बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिए निष्कर्ष क्या क्या है, कुछ गुलाब पीले हैं तो कुछ गुलाब पीले हैं तो भाई सारे के सारे गुलाब जब पीले हैं तो कुछ तो पीले होंगे ही, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जब सब पूरी वाली कंडीशन सेटिस्फाई है तो कुछ वाली तो ऑटोमेटिक ही हो जाती है। सभी गुलाब फूल हैं तो सभी गुलाब फूल नहीं हो सकते क्योंकि सभी के सभी गुलाब फूल नहीं बताए गए हैं, कुछ गुलाब फूल बताए गए हैं, तो ये आपका दूसरे वाला गलत हो जाएगा, बट पहले वाला राइट रहेगा। ठीक है, तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। केवल निष्कर्ष वन निकलता है और ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आई होगी। यहाँ तक वीडियो देखी है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कुछ Questions मैं आपसे पूछ लेता हूँ, उनका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो आज के क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन तो आपको ये है, पहले वाला जल्दी से स्क्रीनशॉट मारिए या फिर आप देख लीजिए एक बार क्वेश्चन को, वीडियो को रोक करके ट्राई कर लीजिएगा। हर एक क्वेश्चन में आपको दस दस सेकंड दे देता हूँ।
ठीक है भाई, देख लिया होगा आपने। क्वेश्चन नंबर टू देख लीजिए, ये है इसका आंसर, बताइए जल्दी से। देखिए कमेंट बॉक्स में आंसर बहुत कम बताते हैं बच्चे, तो इसका मतलब यह है कि या तो आप Preparation नहीं कर रहे हैं, या फिर आप सीरियसली वीडियो नहीं देखते हैं, या फिर आप वीडियो को पूरा एंड तक ही बहुत कम बच्चे देखते हैं। तो कुछ भी रीज़न हो सकता है, आप मुझे बताइएगा कि आप वीडियो को पूरा क्यों नहीं देखते हैं। अगर नहीं, अगर आप देखते हैं तो आपको क्या अच्छा लगता है और नहीं देखते हैं तो क्यों नहीं देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री ये है आपका और फोर ये है, तो इनको ट्राई करिए, ऑप्शन भी नीचे कमेंट बॉक्स में है और इसके आंसर भी इसी Pdf में मैंने प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर आपको इनके आंसर भी देखने हैं तो इसकी Pdf आप डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए आंसर।